तो हलो फ्रेंड्स वाल इवनिंग टू अल इस हमार यूट्यूब चैनल तैयारी विग्नर्स की तो आज को यह वीडियो रहेगा वह रहेगा यूट्यूब के वीडियो कैसे बना हाउ टू मेक यूट्यूब बीडियो इन 2020 इसकी टैगलाइन वी रही है तमनेल इसा ही है कि YouTube वीडियो कैसे बनाए सस्ते में सस्ते में अगर आपके पास computer या PC नहीं और आप एक YouTuber बनना चाहते हैं तो आप एक अपने mobile से बहुत ही अच्छे YouTuber बन सकते हैं और अच्छा वीडियो भी बना सकते हैं अपना content प्रोवाइट कर सकते हैं लोगों को जानकारी दे सकते हैं के देखते हैं तो आज के यह जो एपस हैं वो कौन कौन से हैं अब यह देखो केवल दस एप की साहता से आप अच्छे यूट्यूबर बन सकते हैं तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए होगा एक mobile चाहिए होगा Android फॉर्म में अगर एपल का फॉन है तो वो अच्छी बात है पर अगर Android है तो उससे भी आपका काम चल जाएगा ओके mobile फॉन सभी के पास होगा उसके अंदर application यूट्यूब जरूर होना चाहिए यह तो बताने के आवश्यक्ता नहीं है सभी के पास होगा YouTube एप उसके बाद आपको उसमें चाहिए होगा pixel एप पिक्सल लेप से आप अपने वीडियो देखते हैं स्क्रोल कर रहे होते हैं YouTube को तो उसमें जो डिखाई पढ़ता है उसपे आपने हमारा थंल देखा था कि पिक्शर लगा हूँआ तो उस पे लिखा होता है YouTube वीडियो कैसे बनाए सस्ते में तो इस तरह इस पिक्सल लैप पे आप जाएंगे अगर इंडिवीजिल चाहते है कि पिक्सल लैप से कैसे थमनेल बनाते है तो वह भी वीडियो बना दिया जाएगा अगर आपका कमेंट आएगा तो वैसे आप CS Scanner, CS Scanner इसलिए कभी-कभी क्या होता है कि आप कोई आपके पास बुक है आप उसमें से Questions पिक्चर क्लिक करके पढ़ाना चाहते हैं तो आप CS Scanner के साजता से उसे पिक्चर क्लिक कीजिए और फिर उसको स्कैन करके आप अच्छे से PDF बना के उसको पढ़ा सकते हैं अब PDF बन अपने फॉन में इंस्टॉल करने के बाद उसमें ID Login के लिए बोलते हैं तो ID Login कर लीजेगा आपको वर्ड में आपको एकदम से अच्छा बहुत अच्छा PPT बनाने के लिए मिल जाएगा वहाँ पिक्चर्स पी इंक्रूट कर सकते हैं अगर आप कोई टॉपिक पढ़ान कोपकीश कर लिजएगा जो भी आपको टाइप करना है उसके बाद जो भी जो भी और रिचरेफिति बहुत बन जाता है इसके साहता से काफी असान रहता अगर आप चाहते हैं कि इसे कैसे यूजज करते हैं तो जितने भी अैपस मह बता रहे हैं सबसके individual videos बना सकते हैं अगर आपकी query आएगी तो वैसे आप सीख लीजेगा ये सभी आपको play store में मिल जाएंगे अगला रहेगा evervacrovate ये तो basically सभी के phone में आता ही evervacrovate ये इसलिए अगर आप PDF में convert करते हैं तो इसकी आवशकता पढ़ती है इसके बिना पीडियाप में कोई भी PPT को convert नहीं कर सकते हैं इसलिए इसका phone में होना वहता आवशक किसी में compulsory होता है फोन में आ जाता है किसी में नहीं होता है तो आप उसे play store से install कर सकते हैं अगला जो रहेगा वो रहेगा डियो recorder जैसे हम अपना वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहे हैं वो डियो recorder के साहता से करें काई स्क्रीन रिकॉर्डर भी प्ले स्टोर में मिल जाते हैं पर डियो रिकॉर्डर जो है वो आपको play store में नहीं मिलेगा आप गूगल क्रोम पर जाएए डियो recorder डाल दीजिए वहाँ पर आपको बहुत अच्छी quality में डियो recorder मिल जाएगा वहाँ से AP के उसका install करके वहाँ से आप इस एप को install कर लीजिए फॉन में रख लीजिएगा यह काफी benefit करता इसकी quality picture quality भी देख रहे हैं इस से आप वीडियो को एडिट कर सकते हैं उसमें आपको कुछ include करना है जैसे कोई थम या फिर यहाँ पर आपको subscribe का button लगाना होता है कुछ भी अगर लगाना है तो आप एडिट कर सकते हैं इसके दोरा कोई sound include करने हैं या two videos include करने हैं काइन master भी बहुत अच्छा option होता है पर उसमें क्या है कि बाटर मार्क हटाने के लिए उसमें pay करना होता है पर इसमें बाटर मार्क हटाने के लिए कोई pay नहीं करना होता है यह काफी free रहता है अब जब हम premium start करते हैं हमारे पास इतने money खर्च करने का नहीं होता है तो आप इसके दोरा अपना अच्छा video बना के उसको added भी कर सकता है इसके बाद आपके पास आजाएगा yt studio अब आपका अगर channel बना हुआ है तो yt studio आपके phone में होना आती है वश्यक है क्योंकि इसके दोरा आपको आपकी channel की बारे में सारी जानकारी पता चल जाती है कि कितने views आ रहे हैं कितने subscribers आ आपका जो audience retention है वो कितना discovery कितना है ये सारी चीज़ है जो है yt studio की बारे में दोरा आपको पता चल जाती है तो yt studio आगर youtube चैनल आपका है वीडियोस मिल जाएंगे तो इसमें क्या होदा ट्यूबडी में अगर आपको कोई वीडियो बना रहा है तो इसमें आप टैग सर्च कर सकते हैं जो टैग अच्छा होता है वो ये आपको recommend कर देता आप उस पे अगर वीडियोस बनाएंगे करेंगे तो काफी टाइम लग जाएगा तो वहां से आप पिक्चर क्लिक कीजिए और इसमें पिक्चर को एड़ करके इससे जो पिक्चर होती उससे टैक्स्ट फॉर्म में हो जाता है अगर problem तो कुछ नहीं होती है वैसे अगर यह लगता है कि कोई हमें जो पिक्चर है उसको टैक्स्ट फॉर्म में कर सकते हैं और उसको फिर PDF बना सकते हैं तो यह आपके लिए काफी इजी हो जाता है और वेस्ट नहीं होता आपका टाइम इसलिए इसको भी आप यूज कर सकते हैं अगर आपको जरूरत है तो अब इतनी एप्स की साहिता से क्या होता है कि आप एक बहुत अच्छे यूटिवर बन सकते हैं अच्छे अच्छे वीडियो बनाकर वीडियो पो अच्छे वीडियो आपके पास पीसी नहीं है कोई मतलब नहीं आपके पास एक मोवाइल होना चाहिए और आप में पैशन होना चाहिए पैशन है तो आप सब कुछ कर सकते हैं एक पैशन एंड पैशन दोनों चीजह होनी चाहिए यूट्यूब पे काम करने के लिए ओके त तो फिर आप आप सभी का दिन सुब होगों.